हेलो स्टूडेंट, मैं Ram Kumar Bind Harihar Singh public school की तरफ से अपने इस तेरहवें वीडियो में आपको आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि इसमें पहला क्वेश्चन हमने बता दिया था और एक पार्ट बताए थे और दो एक पार्ट और समझाए थे, तो इसमें से आप लोग बहुत आसान दिया गया है, इसको आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। तो दूसरा आप लोगों का जो हमने डिफिनीशन समझाया था वही है, कहा था इसमें तीसरा प्रश्न मैं आप लोगों को बताऊंगा। चलिए देखते हैं तीसरा प्रश्न क्या है। कुछ वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार नीचे दर्शाए गए हैं। प्रत्येक स्थिति के लिए निर्धारित कीजिए कि वह संख्या परिमेय संख्या है, है या नहीं है। नहीं, यदि परिमेय संख्या है और p by Q के रूप की है तो q के अभाज्य गुणनखंडों के बारे में आप क्या कह सकते हैं। चलिए ये तीन पार्ट दिए गए हैं, इन तीनों पार्ट को मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। पहला पार्ट क्या है, दी गई संख्या। दी गई संख्या क्या है हमारा four forty three point one two three four five six seven eight nine दिया गया है। अब यहाँ पर लिखते हैं क्योंकि दी गई संख्या, क्योंकि दी गई संख्या का एक दशमलव, दी गई संख्या का एक दशमलव प्रसार शांत है, इसलिए यहाँ p by Q के रूप की परिमेय संख्या है जिसमें हर q to की पावर n five की पावर n के रूप में रूप का है, जहां n और m ऋणोत्तर पूर्णांक है। ये हो गया पहला आपका। दूसरा पॉइंट क्या है, दी गई संख्या equal to zero point one two zero one two zero zero one two zero zero zero, तीन बार जीरो है, वन टू यहाँ पर चार बार जीरो डैश डैश इस प्रकार है। आइए इसमें अधिकतर आप लोग को डिफिनेशन समझाना है कि क्या है ये। क्योंकि दी गई संख्या, दी गई संख्या का दशमलव प्रसार आसान अनावृ-, अनावृत्ति का वृत्ति है, इसलिए यह संख्या एक अपरिमेय संख्या है। आते हैं तीसरे पॉइंट पे। तीसरा पॉइंट क्या है, दी गई संख्या equal to forty three point one two three four five six seven eight nine, ये टोटल आपका बार है, इसे बार बोलते हैं। जैसे किसी भी नंबर पर अगर ये मान लीजिए दो है, जैसे मान लीजिए कि किसी भी नंबर पे ये हम दो लिख दे रहे हैं, इस पे एक लाइन ऐसे खींच दे रहे हैं ऊपर, तो ये बार कहलाता है, इसे बार कहते हैं। तो वही हमारा इस टोटल नंबर का क्या है, बार है। क्योंकि दी गई संख्या का एक दस, दी गई संख्या का दशमलव प्रसार अशांत है, आवृत्ति अशांत आवृत्ति है, इसलिए यह संख्या पी बाई क्यू के रूप की परिमेय परिमेय संख्या होगी, जहां क्यू टू की पावर एन फाइव की पावर एम के रूप का नहीं होगा, नहीं होगा। ये हो गया हमारा प्रश्न पूरा सॉल्व हो गया। एक थोड़ा सा चीज़ जानिए आप लोग, जैसे है क्या, शांत या अशांत प्रवृत्ति, सॉरी सॉरी शांत या अशांत आवृत्ति वाली संख्याएं क्या कहलाती है हमारी, परिमेय संख्या कहलाती है। और अशांत अनावृत्ति वाली अपरिमेय संख्या कहलाती है। ठीक है, तो ये एक्सरसाइज हमारा क्लोज हो गया और कह सकते हैं पूरा लेसन भी समाप्त हो गया इसका, यानी वन लेसन ही समाप्त हो गया, परिमेय संख्या ये पूरी आज ख़त्म हो गई है। तो अगले वीडियो में मैं आप लोगों को दूसरा लेसन पढ़ाऊंगा। उस लेसन का नाम है बहुपद, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं पॉलिनोमियल। ठीक है, तो वहाँ से अब मैं पहले आप लोगों को डिफिनीशन, परिभाषा जितने दिए होंगे मैं उसको समझाऊंगा। जो बुक में दिया रहेगा उसको मैं बुक में ही समझाऊंगा, और जो अलग से डिफिनीशन मैं अपने तरीके से बनाऊंगा उसको मैं लिखकर आप लोगों को समझाऊंगा। तो मिलते हैं अगले लेसन में, ले, लेसन में, यानी जब मैं पढ़ाऊंगा आप लोगों को दूसरा लेसन पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल बहुपद पढ़ाऊंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में आप लोगों को। धन्यवाद।